नमस्कार फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम सीखेंगे सिंपल से round neck को हम किस तरह से डिजाइनर बनाएंगे और इसको बनाएंगे हम सिंपल से फ्रिल से। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर बैक नेक भी यहाँ पर बना के तैयार कर लिया है और इसको बना रहे हैं हम 44 साइज़ के ब्लाउज पे। और यहाँ पर मैंने सिंपल सी जिस तरह से हम पेटीकोट की नीचे झालर बनाते हैं फ्रिल के साथ में, वही मैंने यहाँ पर बना के अटैच करके रख ली है, यानी कि तैयार करके रख ली है। और इसका जो वीडियो था फ्रेंड्स मेरे से डिलीट हो गया है, लेकिन फिर भी जितना वीडियो है वही आपके साथ में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक यहाँ पर एक मार्क लगाया है, एक शोल्डर से लेके नीचे राउंड तक मिलाते हुए उसके जो हमारा गला है उसके बीच में जितना गैप है उसको बीच से लेते हुए दूसरे शोल्डर के मिला दिया है और इसी निशान पे मैं यहाँ पर इसको फ्रिल को अटैच कर रही हूँ। इस निशान को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं या फिर गले के बराबर से भी लगा सकते हैं। मैंने इस डिज़ाइन को इसी तरह से बनाया है और इसको बनाना बहुत ही आसान है। सिंपल से एक फ्रिल से और लेस से आप इसको बना सकते हैं। बनाने के बाद में इसका डिज़ाइन आपको कैसा लगेगा आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और यहाँ पर देखिए इस तरह से अटैच करते जाएंगे। इससे पिछले वीडियो में फ्रेंड्स मैंने आपके साथ में one tucks blouse 32 size के साथ शेयर किया था कटिंग और स्टिचिंग का विद पैड, तो आपने उस वीडियो को ज़्यादा पसंद किया है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो भी पसंद आया होगा। और अगर आपने मेरे चैनल पर ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग नहीं देखी है, किस तरह से हम deep neck blouse की कटिंग करते हैं कि हमारे जो शोल्डर गिरता है वो ना गिरे, तो आप मेरे चैनल पर जाकर ज़रूर देखिएगा। आगे भी मैं इसी तरह की वीडियो आपके साथ में शेयर करती रहूँगी और उम्मीद करती हूँ आपका प्यार मुझे इसी तरह से मिलता रहेगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से रखते जाएंगे और इसी तरह से जिस तरह से हमने मार्क किया था उसी पे इस फ्रिल को अटैच कर लेंगे। फ्रिल बहुत ही आसान तरीका है, अगर आप बिगनर्स हैं तब भी आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं और बहुत ही आसान तरीका है इसको बनाने का। और रही डेकोरेट करने की बात, तो वो आपकी चॉइस के ऊपर है, आप इसको जितना ज़्यादा डेकोरेट करेंगे, लेकिन डिज़ाइन को जितना सिंपल रखते हैं उतना ही ज़्यादा एलिगेंट लगता है। अभी देखिए इतना हमारे यहाँ पर फ्रिल एक्स्ट्रा है तो यहाँ से इस फ्रिल को हम कट कर देंगे, धागा कट कर देंगे। ये देखिए यहाँ से तो फ्रिल हमारे यहाँ तक लग चुकी है इसमें। इसके बाद में देखिए जो एक्स्ट्रा हमारे यहाँ पर कपड़ा होगा उसको हम यहाँ से कट कर देंगे, लेकिन कट करते टाइम हमें ध्यान रखना है कि जो हमारा ब्लाउज़ का फैब्रिक है वो हमारे यहाँ पर नहीं कटना चाहिए। तो केयरफुली आपको इसको ट्रिम करना है, इसके जो धागे हैं। ये देखिए इसी तरह से जितना भी एक्स्ट्रा धागे थे वो हमने यहाँ से कट कर दिया है, यानी इसको बराबर कर लिया है। अब बराबर करने के बाद में क्या करेंगे, अब इसके ऊपर हम एक सिलाई और लगाएंगे थोड़ा सा गैप लेते हुए, यानी कि जो हमारी फ्रिल है वो उसकी चौड़ाई थोड़ी सी ज़्यादा है, मैंने यहाँ पर 2 इंची की ली है। अगर आपकी फ्रिल की चौड़ाई कम है तो आप इस सिलाई को स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लगभग 2 इंची की फ्रिल ली है और इन दोनों सिलाइयों के बीच में, यानी कि फ्रिल की लंबाई के बीच में और जो सिलाई हमने लगाई थी उसके बीच में एक सिलाई मैं यहाँ पर और लगा रही हूँ, जिससे क्या होगा जो हमारी फ्रिल की जो एक फिनिशिंग है वो हमारी यहाँ पर बन के आ जाएगी। अब यहाँ पर मैंने कोई प्रेस नहीं की है, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि हमारे जो फ्रिल का लुक है वो बहुत प्यारा आ रहा है।
आप चाहें तो अगर आपको दिक्कत हो रही है तो आप यहाँ पर प्रेस से फ्रिल को सेट भी कर सकते हैं।
यहाँ पर फ्रिल को हमें इसी तरह से सेट करते जाना है और इस पर हमें सिलाई लगाती जानी है। इसी तरह से इसको कंप्लीट कर लेना है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बात मैं आपके साथ में जरूर शेयर करना चाहूँगी कि आने वाले नेक्स्ट टाइम पे मैं अपने चैनल पर आपके साथ में
blouse cutting और स्टिचिंग का वीडियो लेके आने वाली हूँ। किस तरह से हम deep neck blouse की कटिंग करेंगे, जो हमारे शोल्डर गिरने का जो हमारा वो होता है, दिक्कत होती है, वो नहीं होगी, बिल्कुल भी नहीं होगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल का नोटिफिकेशन ऑल को क्लिक करके रखिएगा, जिससे कि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ट्राउज़र की कटिंग हम किस तरह से करते हैं, किस तरह से हम उसका मेजरमेंट लेते हैं, किस तरह से हम उसमें पॉकेट लगाते हैं, सामने में हमारी बेल्ट आती है और पीछे हमारी इलास्टिक आती है, ये सारा ही वीडियो मैं आपके साथ में जल्द ही अपने वीडियो पर चैनल पर लेके आऊँगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आता है तो एक लाइक करना मत भूला करें और प्यारा सा एक कमेंट जरूर बताएं। लेकिन अगर आपको मेरा वीडियो पसंद नहीं आता है तो आप उसको डिसलाइक भी कर सकते हैं। ये आपका प्यार है, ये आपका सपोर्ट है जो कि मुझे वीडियो लाने के लिए आपके लिए प्रेरित करता है। तो अपना प्यार और सहयोग इसी तरह से मेरे साथ बनाए रखें। और यहाँ पर इसी बातों के साथ में हमारे यहाँ पर सिलाई भी लग के कंप्लीट हो चुका है। अभी यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर ले लिया है गोल्डन कलर का लेस और इसको हमने जो पहले सिलाई लगाई थी फ्रिल को अटैच करते टाइम उसी के ऊपर रखते जाएंगे और इस पर हम सिलाई के बीच में रखेंगे, जिससे कि जो हमारी सिलाई है वो भी छुप जाएगी और जो हमारा डिज़ाइन है वो भी यहाँ पर सिंपल एंड सोबर बनके तैयार हो जाएगा। तो इसी तरह से मैं इस डिज़ाइन को बना के कंप्लीट करूँगी। बहुत ही ईजी तरीके से आपको बता रही हूँ। सिंपल सा हम round neck तो बनाते ही हैं ब्लाउज़ में, लेकिन अगर हम थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा क्रिएटिविटी दिखा दें या फिर हम फ्रिल अटैच कर दें या फिर टैसल बना दें या फिर ट्रायंगल से कुछ भी हम मोती लगा के बना देते हैं तो डिज़ाइन तो हमारा बन ही जाता है, सिंपल भी बनता है और बनाने में टाइम भी नहीं लगता है और एक डिज़ाइनर लुक भी हमारा मिल जाता है। तो छोटे-छोटे कपड़े तो हमारे पास रहते ही हैं, थोड़ा सा टाइम अगर आपको सिलाई आती है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। डिज़ाइन में कुछ ज़्यादा नहीं होता है, कट लगभग हमारे वही रहते हैं, round neck होते हैं, वी नेक होते हैं, स्क्वायर होते हैं और स्वीट हार्ट होते हैं। उसी को ही हम इसी तरह से डेकोरेट करते हैं, कभी लेस से, कभी फ्रिल से, कभी ट्रायंगल से। तो यहाँ पर देखिए लेस मेरी यहाँ पर लग चुकी है। अब जो round neck रह गया वो थोड़ा सा सिंपल लग रहा है, तो एक छोटी सी लेस जो इस मैंने नीचे की साइड में लगाई है उसी को यहाँ पर round neck में लगा देंगे। अभी यहाँ पर मैंने कोई बुकरम नहीं लगाया है, सिंपल अस्तर और मेन फैब्रिक को पलट के मैंने इस गले को बनाया है। तो इसलिए अगर आपका फैब्रिक थोड़ा सा लूज़ है तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप यहाँ पर पेस्टिंग का यूज़ ज़रूर कीजिएगा। अभी यहाँ पर मेरा ये जो फैब्रिक है थोड़ा सा ही लूज़ है, ज़्यादा नहीं है। अगर होता तो मैं यहाँ पर इसको ज़रूर यूज़ करती, लेकिन आप देख सकते हैं फिनिशिंग यहाँ पर बन के आ रही है बिल्कुल ईजी तरीके से। और हमारा जो डिज़ाइन है वो भी बहुत ही सिंपल सा है, लेकिन बहुत ही प्यारा लगने वाला है। अभी आप इसको फाइनल देखिएगा। तो यहाँ पर लेस हमारी इसी तरह से लग चुकी है, आप देख सकते हैं। एक्स्ट्रा लेस को यहाँ से कट कर देंगे और कट करने के बाद में लेस पे हम डबल सिलाई जरूर लगाएंगे, क्योंकि round neck है और round neck पे अगर हम डबल सिलाई नहीं लगाएंगे तो वो हमारी पलट जाती है, तो इसलिए आप डबल सिलाई जरूर लगाइएगा। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं लेस जो है वो ज़्यादा चौड़ी नहीं है, लेकिन फिर भी फिनिशिंग के लिए यहाँ पर हम डबल सिलाई लगाएंगे। और सेम इसी तरह से जो नीचे वाली साइड पर हमने लेस लगाई है उस पर भी हम डबल सिलाई जरूर लगाएंगे।
तो फ्रेंड यहाँ पर फिनिशिंग आप देख सकते हैं, round neck की फिनिशिंग भी आप देख सकते हैं और नीचे जो हमने फ्रिल लगाई है उसकी फिनिशिंग भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। दूसरी साइड की जो हमारी लेस है इस पर भी हम डबल सिलाई लगा लेंगे। और हमारे यहाँ पर जो बैक नेक का डिज़ाइन है लगभग बनके तैयार हो चुका है। अभी यहाँ पर मैं देखिए इस पर डोरी लगानी बाकी है और उसके बाद में नीचे की जो हमें प्लीट्स लगानी है वो भी लगानी है। और यहाँ पर जो डोरी है उसमें मैं सिंपल सा टसल वाला लटकन बना के तैयार करूँगी। तो वीडियो आपको कैसा लगता है फ्रेंड्स कमेंट में ज़रूर बताइएगा। पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट में बताना मत भूलिएगा कि वीडियो आपको मेरा कैसा लगता है। तो इसी के साथ में लेस पे हमारी डबल सिलाई भी लग के तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ से हम धागे को कट करेंगे और ऊपर से भी धागे को यहाँ पर देखिए कट कर लेंगे। अब कट करने के बाद में देखिए यहाँ पर हम जो बैक के tucks हैं वो लगाएंगे सिंपल इसी तरह से। दोनों साइड पे हम इस तरह से इसको पलट लेंगे और यहाँ पर हमारे जो tucks हैं उसको कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, और ये बनाया है मैंने 40 साइज़ का ब्लाउज़। आप इस डिज़ाइन को अपने अकॉर्डिंग, अपने साइज़ के अकॉर्डिंग बना सकते हैं और ये लेस की जो आप लंबाई है, चौड़ाई है, उसको अपने हिसाब से कम कर सकते हैं। इसको आप गले पे भी लगा सकते हैं। इस डिज़ाइन को आप यहाँ पर स्लीव पे भी बना सकते हैं। और ये डिज़ाइन बनाना तो जितना आसान है उतना ही ज़्यादा ये ब्यूटीफुल लगने वाला है, लगता ही है। और सिंपल से डिज़ाइन को भी आप यहाँ पर फ्रिल से डेकोरेट कर सकते हैं। tucks हमारे यहाँ पर लग के कंप्लीट हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। ये देखिए ब्लाउज लगभग हमारे यहाँ पर बनके तैयार हो चुका है। आप चाहें तो नीचे भी यहाँ पर लेस लगा सकते हैं। अब इसको कंप्लीट करके फिर मैं इसका फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैंने इस तरह से इसमें लटकन लगा दिए हैं और जो कमर साइड थी वहाँ पर भी मैंने इसमें लेस लगा दी है। पूरा ब्लाउज हमारा बनके तैयार हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.